नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको भारत के सबसे जोशीले और दिल को छू लेने वाले त्योहारों में से एक Ganpati Visarjan की भावनात्मक यात्रा पर ले चलूंगी। जरा सोचिए, रंग बिरंगे कपड़ों में सजे धजे लोगों से भरी सड़कें, सभी खुशी और श्रद्धा के साथ आगे बढ़ रहे हैं। हवा में फूलों और अगरबत्ती की मीठी महक और ढोल की ताल और गणपति बप्पा मोरया के जोशीले नारे पूरे शहर में गूंज रहे हैं। और इन सब के बीच में भव्य गणपति मूर्तियां, जिन्हें बड़े प्यार से सजाया गया है। हर मूर्ति विश्वास और आशा का प्रतीक है, जिसे गाड़ियों पर ले जाया जा रहा है, भक्तों से घिरा हुआ है, जिन्होंने पिछले दस दिनों में भगवान गणेश के साथ एक विशेष बंधन बनाया है। यह त्योहार गणपति के आगमन से शुरू होता है। परिवार उन्हें अपने घरों में आमंत्रित करते हैं, एक पवित्र और खुशनुमा माहौल बनाते हैं। उनका मानना है कि गणपति समृद्धि लाते हैं और बाधाओं को दूर करते हैं। इन दस दिनों तक वे प्रार्थना करते हैं, आरती करते हैं और पड़ोसियों और दोस्तों के साथ प्रसाद बांटते हैं। लेकिन इस त्योहार का चरमोत्कर्ष है विसर्जन, मूर्ति का विसर्जन। यह एक बिटर स्वीट पल है जो मिश्रित भावनाओं से भरा है। एक तरफ प्रिय देवता को विदाई देने का दुख है, दूसरी ओर आशा और उत्साह है कि गणपति अगले साल और भी अधिक आशीर्वाद लेकर लौटेंगे। जैसे ही जुलूस पानी की ओर बढ़ता है, आप लोगों के चेहरों पर भावनाओं को देख सकते हैं, खुशी, भक्ति और थोड़ा सा दुख। वे नाचते हैं, गाते हैं और जश्न मनाते हैं, अपने प्रिय गणपति के साथ इन आखिरी पलों का भरपूर आनंद लेते हैं। ये सिर्फ मूर्ति के बारे में नहीं है, ये समुदाय एकजुटता और बेहतर भविष्य की सामूहिक आशा के बारे में है। आप अपने बेहतरीन कपड़ों में सजे बच्चों को, आंखों में आंसू लिए बुजुर्गों को और हाथों में हाथ लिए दोस्तों और परिवारों को गणपति के प्रति अपने प्यार में एकजुट देखते हैं। जब अंतिम विसर्जन का समय आता है तो सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं। वे गणपति से जल्दी लौटने की प्रार्थना करते हुए जोर से नारे लगाते हैं, आने वाले वर्ष के लिए उनका आशीर्वाद मांगते हैं। मूर्ति को धीरे से पानी में उतारा जाता है, जो सृष्टि और विघटन के चक्र का प्रतीक है, और जैसे ही यह पानी की सतह के नीचे गायब हो जाती है, वैसे ही गहरी शांति और तृप्ति का भाव आता है। Ganpati Visarjan इस बात की याद दिलाता है कि जीवन क्षणभंगुर है। यह हमारे आशीर्वाद पर चिंतन करने, अपनी चिंताओं को दूर करने और नई शुरुआत की ओर देखने का क्षण है। यह एक ऐसा त्योहार है जो इसे अनुभव करने वाले हर व्यक्ति के दिल और आत्मा को छू जाता है। इसलिए अगली बार जब आप Ganpati Visarjan देखें तो अपने आसपास की भावनाओं, प्यार और आशा को महसूस करने के लिए एक पल निकालें। इसे आपको प्रेरित करने दें और आपके दिल को खुशी और शांति से भर दें। इस भावनात्मक यात्रा में मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। भारत के दिल से और भी खूबसूरत कहानियों के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। गणपति बप्पा मोरया, अगली बार तक।